आज हम बना रहे हैं गणेश चतुर्थी स्पेशल ganpati bappa का फेवरेट modak. Modak बनाने में ये बहुत आसान है और इसके सारे Ingredients आपको घर में ही मिल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा कप से थोड़ा सा कम यहाँ मूंगफली ले लिया है। सबसे पहले Peanut को हमें रोस्ट करना है, तो एक पैन लेंगे, उसमें हमें ड्राई रोस्ट करना है, घी या कुछ भी नहीं डालना है, बस आपको सिंपल ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि मूंगफली हल्की सुनहरी ना हो जाए और इसके छिलके हटने लायक ना हो जाए। मूंगफली को लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेना। और यहाँ देख सकते हैं मूंगफली को रोस्ट करते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए। हाई फ्लेम पे नहीं रोस्ट करना है, मीडियम लो फ्लेम पे रोस्ट करें। और मूंगफली की जो है बहुत अच्छे से रोस्ट हो गई है, तो फटाफट से इन्हें निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा रोस्ट नहीं करने की ज़रूरत है, वरना ये जल जाएंगे। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और जब तक मूंगफली ठंडी होती है थोड़े से Dry fruits को काट के तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे काजू, बादाम, अखरोट लिया है। आप अपने मनपसंद के कोई भी Dry fruits ले सकते हैं, जितना आपको डालना हो और जो Dry fruits आपको पसंद हो। Dry fruits को काट के तैयार कर लिया और यहाँ मूंगफली भी ठंडी हो गई है, तो इसके छिलके हटा देंगे। ये बहुत अच्छे से जब ठंडी हो जाती है तो छिलके बहुत आसानी से हटने लगते हैं। हाथों से बस ऐसे क्रश करते रहें और छिलके आसानी से हट जाएंगे। और इसी तरीके से मैंने मूंगफली के छिलके हटा के तैयार कर लिए हैं और छिलके को अलग कर दिया। और ये देख सकते हैं मूंगफली भी रेडी है। अब फटाफट से इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसे ग्राइंड करने के लिए मैंने यहाँ एक मिक्सर जार लिया है। मूंगफली को मिक्सर जार में डालेंगे और इसे पल्स मोड पे ग्राइंड कर लेंगे। आप इसे ठंडा करके ही ग्राइंड करें, गर्मा गर्म में बिल्कुल भी ग्राइंड ना करें, वरना मूंगफली से ऑयल निकल जाएगा, फिर जो modak बना रहे हैं बिल्कुल भी नहीं बनेगा। मूंगफली पिस के तैयार हो गई है। अब जिस पैन में मूंगफली रोस्ट किया था उसी पैन में मैंने चीनी डाला हुआ है, आधा कप से थोड़ा सा कम चीनी है और साथ में दो चम्मच पानी डाला हुआ है और एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी डालने से जो हमारे modak हैं वो बहुत ज़्यादा कड़क नहीं बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगे। तो बस चीनी को आपको पिघला लेना है, क्योंकि पानी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कम किया है तो हमें इसकी बहुत ज़्यादा तार की चाशनी नहीं बना के तैयार करनी है। बस ये थिक थिक ऑलरेडी है, क्योंकि इसमें पानी का यूज बहुत कम हुआ है, देख सकते हैं। अब हम इसमें मूंगफली का पाउडर डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें, मीडियम फ्लेम पे हमें इसे मिक्स करते रहना है। जैसे जैसे मिक्स करेंगे अपने आप ही ये थिक होती जाएगी। अब इसमें जो कटे हुए Dry fruits थे उसे डाल देंगे। Dry fruits डालने से क्रंच आता है, ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें वरना स्किप कर सकते हैं। आप सिर्फ मूंगफली से भी बना सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच घी और डाल देंगे। घी से जो सॉफ्टनेस बनी रहती है वो इस modak में बहुत ज़्यादा रहेगी। अब हम इसमें one fourth cup desiccated coconut डाल देंगे। इसे खाने में बहुत अच्छा लगता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बस ये डालते ही देख सकते हैं कितना थिक हो गया है।
बस अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ये पैन भी छोड़ने लगा है, ये देख सकते हैं हमारा जो मिक्सचर एक जगह इकट्ठा हो रहा है। तो फटाफट से इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि हमें इसे ठंडा करना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसके modak बनाएंगे। और मिक्सचर ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है, देख सकते हैं, और काफ़ी ज़्यादा थिक हो गया, बिल्कुल डोकी जैसा हो गया है। तो हाथ में थोड़ा सा घी या ऑयल जो भी आप लगाना चाहें लगा लें और इससे modak बना के तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास modak का मोल्ड हो तो modak के मोल्ड में ही बनाएं, लेकिन मेरे पास मोल्ड नहीं था तो मैंने हाथ से ही बनाया है और हाथ से भी बहुत ईजिली बन जाता है। और ऐसे हाथ से बना के आप किसी चीज़ से ऐसे डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने सारे modak बना के तैयार कर लिए और ऐसे नाइफ़ की सहायता से मैंने साइड साइड से डिज़ाइन बना दिए हैं और ये हमारे सारे modak बन के तैयार हो गए हैं। इस गणेश चतुर्थी आप इस modak की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप इस गणेश चतुर्थी कौन से modak बना रहे हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखिए। ganpati bappa मोरया।